पर रात को कायो की मॉम कायो का मुंह बार बार ठंडे पानी में डालती है ताकि उसके फेस की जो सूजन है वो कम हो सके और किसी को उस पर शक ना हो कि वो कायो को इतनी बुरी तरह से मारती है। जिसके बाद अगले दिन कायो स्कूल में लेट पहुंचती है और उसकी गर्दन पर एक और चोट का नया निशान होता है, जो देखने के बाद Sutoru लंच में याहिरो के पास जाकर उसे सब कुछ बता देता है कि कैसे कायो की मॉम उसे सैटरडे को मारती है और इसलिए कायो हर मंडे को एब्सेंट या लेट होती है। जो।